Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो भाई जिस घड़ी का आप लोगों को बेसब्री से इंतज़ार था वो घड़ी मतलब कि Smart watch आ गई है मेरे पास और इसका नाम है Fireboltt Dream और ये बहुत सारे भाइयों की ड्रीम वॉच होने वाली है। और यहाँ पर मेरे पास दो यूनिट है,
एक तेरा एक मेरा।
मतलब एक का गिव अवे होने वाला है इस वीडियो में। सो वीडियो को कहीं भी स्किप ना करें और पूरी वीडियो एंड तक देखें। और एक का डिटेल Review होने वाला है, इसमें क्या अच्छा है क्या बुरा है सब कुछ आप लोगों को बताने वाला हूँ। सो रिक्वेस्ट है वीडियो पूरी देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कुछ कर दें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर कुछ इस तरह का बॉक्स दिया गया है सिंपल सा, और वॉच की डिज़ाइन बनी हुई मिल जाती है। और ये एक फुल Android watch है जिसमें 4G Sim का सपोर्ट मिलने वाला है। बाकी इस साइड और इस साइड की बात करें तो यहाँ पर काफ़ी सारे फीचर्स को मेंशन किया गया है और बैक में यहाँ पर प्राइस लिखा हुआ है जो कि बहुत ही ज़्यादा है, बट इसका एक्चुअल प्राइस है पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, जो कि भाई बहुत ही कॉम्पिटेटिव प्राइस है। बॉक्स को ओपन करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर आपको वारंटी कार्ड मिल जाता है और इसमें पूरे एक साल की वारंटी मिलने वाली है। उसके बाद सब्सक्रिप्शन कार्ड और एक वार्निंग कार्ड दिया गया है। इस वॉच को नॉर्मल एडाप्टर से चार्ज करना है और फास्ट चार्जर यूज़ नहीं करना है, वरना वॉच ख़राब हो सकती है। उसके बाद यूज़र मैनुअल दी गई है जो कि आप लोग चाहें तो पढ़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक चार्जिंग केबल मिल जाती है फोर पिन वाली, और केबल की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और लेंथ आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है इसमें। उसके बाद इस तरह का स्ट्रैप दिया गया है और स्ट्रैप की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। बाकी आप जैसा वेरिएंट लेंगे वैसा आपको स्ट्रैप मिल जाएगा इसमें। उसके बाद लास्ट में ये रही अपनी वॉच। सबसे पहले इसके फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो यहाँ पर राइट साइड में एक करंट बटन मिल जाती है जो कि वर्किंग है। उसके नीचे स्पीकर वेंट दिया गया है और उसके नीचे एक और बटन मिल जाती है। बाकी इस साइड की बात करें तो यहाँ पर माइक्रोफोन दिया गया है और इसमें आपको सिम ट्रे मिल जाती है जिसमें आप नैनो सिम लगा सकते हैं। और सिम ट्रे को निकालने के लिए कोई भी इजेक्टर टूल की ज़रूरत नहीं है, बस इस तरह से आसानी से निकल जाता है। तो मैंने इसमें अपना एयरटेल सिम लगा दिया है। अब वॉच को ऑन करते हैं तो यहाँ पर बटन को प्रेस करके होल्ड करना है और भाई कुछ इस तरह से ये ऑन हो जाती है। बाकी देख सकते हैं वॉच में कोई भी फालतू के ब्लोटवेयर नहीं मिलते हैं, मतलब कोई भी फालतू एप्लीकेशन नहीं मिलती है। तो जो आपको यूज़ करना है आप डाउनलोड कर सकते हैं। और कैसे डाउनलोड करना है तो यहाँ पर दो तरीका है। एक तो यहाँ पर आपको एप्लीकेशन मार्केट मिल जाती है जहाँ से आप बिना लॉगिन किए हुए ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, बट इसमें आपको कुछ ही ऐप्स मिलती है। लेकिन प्ले स्टोर में जाएंगे तो वहाँ पर आपको लॉगिन करना पड़ेगा और वहाँ पर आपको सभी एप्लीकेशन मिल जाती है जो कि आपको स्मार्टफोन में मिलती है। तो यहाँ पर मैंने लॉगिन कर लिया है, अब इजीली ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले यूट्यूब को डाउनलोड करते हैं। तो देख सकते हैं ये काफ़ी फास्ट डाउनलोड हो गई है। तो भाई वॉच को मैंने सेटअप कर लिया था और कई सारी ऐप को डाउनलोड करके इसमें यूज़ कर रहा था और इसको यूज़ करते हुए ऑलमोस्ट तीन दिन हो चुके हैं। और इन तीन दिनों में मेरा कैसा एक्सपीरियंस रहा सब कुछ आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ।
बाकी सबसे पहले इसकी बिल्ड और डिज़ाइन की बात करें तो भाई Fireboltt ने काफ़ी अच्छा काम किया है, क्योंकि ये फुल Android वॉच है और यहाँ पर आपको ज़्यादा मोटी वॉच नहीं मिलती है, जबकि किसी भी Android वॉच के बारे में बात करें तो वो काफ़ी मोटी और भद्दी होती है। लेकिन यहाँ पर इसका जो फॉर्म फैक्टर है वो काफ़ी अच्छा है और इसका साइज़ भी बहुत बड़ा नहीं है और बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं है। बाकी डिज़ाइन बहुत ही मस्त है और काफ़ी हद तक ये Apple watch से मिलती जुलती है। सेम आपको उसी तरह का फंक्शनल क्राउन मिल जाता है जो कि वर्किंग है और इस तरह की डिज़ाइन मिल जाती है। बाकी इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है क्योंकि इसमें आपको मेटल केस मिल जाता है और बैक में ग्लास फिनिश में प्लास्टिक बिल्ड मिल जाती है। और स्ट्रैप्स की बात करें तो इसमें आपको काफ़ी वाइड रेंज मिल जाती है, मतलब यहाँ पर आपको बारह तरह के ऑप्शन दिए गए हैं और आप लोगों को जो पसंद आप लोग चूज़ कर सकते हैं। तो ये है लेदर स्ट्रैप, हालांकि ये लेदर नहीं है, सिलिकॉन स्ट्रैप है, बट देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह का थ्रेड दिया गया है जो कि मस्त लगता है और काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है और इसमें इस तरह का स्टील का बक्कल दिया गया है। तो डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा तगड़ी है इस वॉच की और इसमें I P sixty seven की रेटिंग भी मिल जाती है। तो अगर बारिश हो रही है तो आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और इसका जो स्ट्रैप है वो Apple watch के स्ट्रैप जैसा है, तो आप लोगों को मार्केट में हज़ारों वैरायटी मिल जाएगी, तो आप लोगों को जो पसंद आप लोग इसमें लगा सकते हैं। बाकी बात करें इस वॉच के डिस्प्ले की तो यहाँ पर भी काफ़ी अच्छा काम किया गया है और इसमें आपको 2.02 इंचेस की काफ़ी बड़ी डिस्प्ले मिल जाती है जो कि एक आईपीएस पैनल है और इसमें 320 ट्वेंटी इंटू थ्री पिक्सल्स का रेजोल्यूशन दिया गया है। तो डिस्प्ले काफ़ी हद तक शार्प है और इसमें 600 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है, तो डिस्प्ले काफ़ी ब्राइट है। और मैंने इसको आउटडोर में यूज़ किया और वहाँ पर भी डिस्प्ले अच्छे से विजिबल थी। तो डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत ही बढ़िया मिलती है और इसमें 60 हर्ट्ज़ का पैनल दिया गया है जो कि काफ़ी हद तक स्मूथ है। बाकी यहाँ बेजल की बात करें तो यहाँ पर आपको थोड़े से बेजल मिलते हैं, बट एक चीज़ काफ़ी अच्छी है कि यहाँ पर आपको चारों ओर एक जैसे बेजल मिलते हैं जो कि ख़राब नहीं लगते। इसमें रेस्ट टू फंक्शन भी दिया गया है जो कि काफ़ी हद तक रिस्पॉन्सिव है, बट बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं है। तो जैसे ही हैंड को ट्विस्ट करेंगे डिस्प्ले ऑन हो जाएगी और इसको ऑन करने के लिए आपको सेटिंग में जाना पड़ेगा और उसके बाद डिस्प्ले में जाकर वहां से ऑन कर सकते हैं। बाकी वॉच फेस की बात भी कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको बिल्ट इन काफ़ी सारे वॉच फेसेस का सपोर्ट दिया गया है और इसमें आपको डायल मार्केट मिल जाती है जहाँ पर आपको सौ से भी ज़्यादा वॉच फेस दिए गए जो कि आप डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं और इसमें स्टोरेज मिल जाती है, तो यहाँ पर आप जितना चाहे वॉच फेस रख सकते हैं वॉच में। उसके बाद यहाँ पर आप अपना फ़ोटो भी लगा सकते हैं, तो इसमें कस्टम वॉच फेस का फीचर मिल जाता है जो कि बहुत सारे Android वॉच में नहीं होता है। अब इस वॉच का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है बिकॉज इसमें क्वाड कोर सीपीयू दिया गया है, उसके बाद दो जीबी की रैम और सिक्सटीन जीबी की स्टोरेज मिल जाती है। बाकी एंड्रॉयड वर्जन की बात करें तो ये 8.1 पे रन कर रही है जो कि काफ़ी ओल्ड है, बट जितनी भी एंड्रॉयड वॉचेस आती है उनमें आपको यही वर्जन मिलता है। उसके बाद इसमें फोर जी वोल्टी का सपोर्ट दिया गया है, तो इसमें आप सिम लगा सकते हैं या फिर इसको वाईफाई के थ्रू भी यूज़ कर सकते हैं बिकॉज यहाँ पर आपको वाईफाई मिल जाता है और ब्लूटूथ का सपोर्ट भी दिया गया है। और देख सकते हैं मैंने इसमें सिम को लगाया हुआ है और फोर जी अच्छे से चल रहा है।
बाकी मैंने इसको वाईफाई से भी कनेक्ट किया हुआ है, तो वाईफाई भी प्रॉपरली वर्क कर रहा है। तो अगर आपको इसके लिए अलग से सिम नहीं परचेस करना है तो आप अपने फ़ोन के हॉटस्पॉट के थ्रू इसको यूज़ कर सकते हैं। और इस वॉच को यूज़ करने के लिए किसी भी ऐप की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज़ आत्मनिर्भर भारत के लिए ये रही आत्मनिर्भर वॉच। तो बस सिम लगाइए और कॉल पर बात कीजिए, कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है इसमें। बाकी कॉल क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है क्योंकि इसका स्पीकर काफ़ी लाउड और क्रिस्प है। तो मैंने इसको इंडोर और आउटडोर दोनों जगह पर यूज़ किया और कॉल पर बात की और काफ़ी अच्छे से बात हो रही थी, कोई इशू देखने को नहीं मिला मुझे। Hello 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 चाचू कहाँ हैं?
hello. चाचू वहीं गए ने।
अच्छा आएंगे तो बात करा देना।
जी।
अब इस वॉच में प्ले स्टोर का सपोर्ट दिया गया है, तो यहाँ पर आप मनचाही ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। और ये इस वॉच की मेन यूएसपी है। जैसे कि अगर आपको ऑनलाइन शॉपिंग करनी है तो आप इसमें Flipkart यूज़ कर सकते हैं और ये प्रॉपरली वर्क करता है। उसके बाद अगर आपको कोई फूड ऑर्डर करना है तो आप इसमें जोमेटो यूज़ कर सकते हैं और ये भी अच्छे से चलता है। उसके बाद अगर आप रास्ते में हैं और आपको कैब बुक करनी है तो आप ओला के थ्रू बुक कर सकते हैं। इसमें व्हाट्सएप भी अच्छे से चल जाता है, तो इसके थ्रू आप मैसेज भेज सकते हैं या फिर फोटो और वीडियोस भेज सकते हैं। और अगर आपको किसी को पेमेंट देनी है तो इसमें आप पेटीएम या फिर गूगल पे का भी यूज़ कर सकते हैं। हालांकि इसमें कैमरा नहीं मिलता है तो आपको नंबर डायल करके या फिर यूपीआई के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। बाकी अगर आप कहीं रास्ते में खो गए हैं तो इस वॉच के थ्रू गूगल मैप यूज़ कर सकते हैं और अपना लोकेशन ट्रैक कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने गंगा घाट को डाला हुआ है और स्टार्ट करते हैं तो देख सकते हैं ये इस तरह से रूट शो कर देता है।
Head east toward the White Canyon Road, then turn right onto the White Canyon Road.
और अगर आप बैठे-बैठे बोर हो रहे हैं तो इसमें आप गेमिंग कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने सबवे सर्फर्स को डाला हुआ है और ये काफ़ी स्मूथली प्ले हो रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो इस पर आप गेमिंग कर सकते हैं, लेकिन इसमें पबजी या फिर सीओडी चलेगा या नहीं उसके बारे में कुछ कह नहीं सकते। हाँ, कैजुअल गेमिंग आप आराम से कर सकते हैं इसमें। और अगर आपको दुनिया भर का नॉलेज चाहिए तो फिर आप मेरी फेवरेट ऐप यूट्यूब यूज़ कर सकते हैं और यूट्यूब भी काफ़ी अच्छे से वर्क करता है इसमें। और इसके अलावा यहाँ पर आप शॉर्ट वीडियो भी देख सकते हैं। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो आज की वीडियो का टॉपिक होने वाला है Smart watches का यूआई, बिकॉज यूआई एक ऐसी चीज़ है जो कि यूज़र एक्सपीरियंस को अच्छा या बुरा बनाती है। अगर किसी वॉच में अच्छे फीचर्स हों बट यूआई ख़राब हो तो यूज़ करके मूड ख़राब हो जाता है।
सो आईफोन 13 आज Amazon से finally.
The Walkman is back. This is the new Sony Walkman.
Itchy, flaky और
गाड़ियों में आजकल एडास नाम का फीचर।
बाकी अगर आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम है और आपको अपना टाइम बर्बाद करना है तो फिर यहाँ पर आप INSTAGRAM पे रील देख सकते हैं।
जल्दी बताओ।
दोस्तों देखिए पावर बैंक वाला कैसे लोगों को पागल बनाता है।
दिल्ली में छपरी लड़कियों को कैसे पहचान।
आपने शाहरुख खान का ये रीसेंट सॉन्ग तो जरूर सुना।
और इसमें सोलह जी बी की स्टोरेज मिल जाती है, जहाँ पर आप बहुत सारी ऐप्स को रख सकते हैं और काफ़ी सारे सॉन्ग को इसमें स्टोर कर सकते हैं। बाकी इसमें ब्लूटूथ का सपोर्ट दिया गया है, तो आप अपने हेडफोन को इसके साथ कनेक्ट करके गाना सुन सकते हैं। तो भाई एक तरह से देखा जाए तो यहाँ पर आपको अनलिमिटेड फीचर्स मिल जाते हैं और इसको Smart watch कहना गलत होगा, ये एक तरह से स्मार्टफोन है और इसीलिए Fireboltt इसको Wristphone बोल रहा है। अब चलते हैं इसके मेन्यू में और देखते हैं कि इसमें कौन कौन सी ऐप्स मिलती है। तो सबसे पहले यहाँ पर फ़ोन दिया गया है, जिसमें आप जाएंगे तो यहाँ पर डायल पैड मिल जाता है, तो नंबर आप डायल कर सकते हैं इसमें। उसके बाद यहाँ पर सेटिंग मिल जाती है, उसके बाद ब्राउज़र, कैलकुलेटर हो गया, उसके बाद कैलेंडर दिया गया है, तो यहाँ पर आप पूरे महीने का कैलेंडर देख सकते हैं ईजिली। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट्स हो गया और यहाँ पर एल्बम दिया गया है जिसमें आप फ़ोटो वगैरह देख सकते हैं। तो एक तरह से ये गैलरी है। उसके बाद मैसेजिंग हो गया और म्यूज़िक की बात करें तो अगर आप म्यूज़िक को स्टोर करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं और सॉन्ग को सुन सकते हैं। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर स्टॉप वॉच हो गया, जहाँ पर आपको यहाँ पर टाइमर दिया गया है। उसके बाद सुपर पावर सेविंग मोड, तो यहाँ पर जाएंगे, इसको ऑन करेंगे तो बस आप टाइम देख सकते हैं और कोई भी फीचर वर्क नहीं करेगा। तो अगर आप इसको लगा देते हैं तो फिर बैटरी आपको काफ़ी बढ़िया मिलेगी इसमें। बाकी अभी बाहर चलते हैं। उसके बाद वन क्लिक, तो इसमें आप जाएंगे तो यहाँ से रैम को क्लीन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर क्लॉक दिया गया है जिसमें आप अलार्म लगा सकते हैं और इस तरह से आप टाइम वगैरह देख सकते हैं। उसके बाद वीडियो प्लेयर, तो अगर आप वीडियो को इसमें स्टोर करते हैं तो यहाँ से वीडियो प्ले कर सकते हैं और देख सकते हैं कुछ इस तरह से। उसके बाद फ्लैश लाइट, तो यहाँ पर आपको इतनी ब्राइट डिस्प्ले मिल जाती है। उसके बाद यहाँ पर साउंड रिकॉर्डर, तो यहाँ पर आवाज़ रिकॉर्ड करते हैं और देखते हैं कि कैसी क्वालिटी मिलती है। तो अभी आप लोग जो आवाज़ सुन रहे हैं वो इस वॉच से रिकॉर्ड हो रही है जो कि Fireboltt की तरफ से ड्रीम वॉच है, और देखते हैं कि इसकी वॉइस रिकॉर्डिंग कैसी है।
तो अभी आप जो आवाज़ सुन रहे हैं वो इस वॉच से रिकॉर्ड हो रही है जो कि Fireboltt की तरफ से ड्रीम वॉच है।
भाई बहुत सही आवाज़ है।
और देखते हैं कि इसकी वॉइस रिकॉर्डिंग कैसी है।
उसके बाद स्पोर्ट्स में चलते हैं तो यहाँ पर आपको पांच स्पोर्ट्स मोड दिए गए हैं। उसके बाद यहाँ पर ऐप मार्केट मिल जाती है जहाँ पर आपको कुछ ऐप्स मिल जाती है जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं बिना लॉगिन किए हुए। उसके बाद हार्ट रेट और स्टाइल सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ पर आपको थीम मिल जाता है, जैसे कि आइकन्स को आप चेंज कर सकते हैं इस तरह से। तो यहाँ पर आपको चार तरह के आइकन्स दिए गए हैं। उसके बाद स्टाइल में जाएंगे तो यहाँ पर आपको चार तरह की मेनू स्टाइल मिल जाती है। पहली है क्लासिक हॉरिजॉन्टल मोड, उसके बाद लिस्टिंग, उसके बाद वर्टिकल मोड और यहाँ पर सेलुलर मोड दिया गया है जो कि काफ़ी हद तक हनीकॉम्ब जैसा है। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर डायल लॉक हो गया और यहाँ से वॉलपेपर को चेंज कर सकते हैं और काफ़ी सारे बढ़िया बढ़िया वॉलपेपर दिए गए हैं इसमें। उसके बाद वॉक में जाएंगे तो यहाँ से कैलोरी वगैरह देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर प्ले स्टोर मिल जाता है और फाइल मैनेजर दिया गया है जहाँ से आप स्टोरेज वगैरह देख सकते हैं। बाकी उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर मैंने यूट्यूब को डाउनलोड किया हुआ है। उसके बाद ओला, जोमेटो, सबवे सर्फर्स, व्हाट्सअप, उसके बाद Flipkart और पेटीएम यूपीआई के लिए, उसके बाद मैप्स। तो जो आप चाहें ऐप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर के थ्रू।
बाकी सेटिंग्स में चलते हैं तो यहाँ पर आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट, तो यहाँ पर जाएंगे तो वाईफाई हो गया, उसके बाद मोबाइल नेटवर्क, सभी आपको फीचर्स मिल जाते हैं जो कि आपको स्मार्टफोन में मिलते हैं। उसके बाद ब्लूटूथ हो गया और डिस्प्ले में जाएंगे तो यहाँ पर ब्राइटनेस लेवल हो गया, उसके बाद स्लीप टाइम हो गया, vibration feedback, crown rotating touch हो गया। उसके बाद एडवांस में जाएंगे तो यहाँ पर रेस्ट वे को ऑन ऑफ कर सकते हैं यहाँ से। उसके बाद ये सारे आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं इसमें। उसके बाद चलते हैं साउंड में, तो यहाँ से रिंगटोन को सेट कर सकते हैं और वॉल्यूम को सेट कर सकते हैं। उसके बाद ऑडियो प्रोफाइल हो गया, स्टोरेज, ऐप्स एंड नोटिफिकेशन। उसके बाद डिवाइस सिक्योरिटी में जाएंगे तो यहाँ से आप पिन लगाकर वॉच को लॉक कर सकते हैं। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया, उसके बाद लोकेशन और यहाँ पर एक्सेलरेशन हो गया, Google, power saving mode, reset option. उसके बाद मोर सेटिंग्स में चलते हैं तो यहाँ पर बैटरी, स्केड्यूल हो गया, उसके बाद कॉन्टैक्ट्स, मैसेजिंग, डिजास्टर वार्निंग, ये सारे ऑप्शंस दिए गए हैं। बाकी सिस्टम में जाएंगे तो यहाँ से आप वॉच के बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो यहाँ पर आपको प्रॉपर स्मार्टफोन की तरह फीचर्स मिल जाते हैं इसमें। अब ये वॉच फिटनेस को टारगेट नहीं करती है तो इसमें आपको बस पाँच स्पोर्ट्स मोड मिलते हैं। मैंने इसको पहनकर वॉकिंग किया तो इसका जो रिजल्ट आया वो काफ़ी एक्यूरेट आया और इसका पेडोमीटर अच्छे से वर्क करता है। उसके बाद यहाँ पर हार्ट रेट का फीचर दिया गया है और ये भी काफ़ी हद तक एक्यूरेट है, बट बहुत ज़्यादा एक्यूरेट नहीं है। तो फिटनेस के लिए वॉच नहीं है, बल्कि जिस चीज़ के लिए टारगेट की गई है उस चीज़ में काफ़ी अच्छी है। इस वॉच का यूआई काफ़ी स्मूथ है और ज़रा भी लैग नहीं करता है। हालांकि इसमें दो जीबी की रैम मिल जाती है, बट यूआई काफ़ी अच्छा है इसका और ये चीज़ इंप्रेसिव है बिकॉज यूआई एक ऐसी चीज़ है जो कि यूज़र एक्सपीरियंस को अच्छा या बुरा बनाती है। जैसे कि ऊपर से स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ पर कंट्रोल सेंटर दिया गया है, जैसा कि आपको स्मार्टफोन में मिलता है। तो यहाँ से ब्राइटनेस को सेट कर सकते हैं। उसके बाद वाईफाई हो गया, ब्लूटूथ हो गया, डो not disturb हो गया, ये सारी चीज़ आपको मिल जाती है। बाकी एरोप्लेन मोड हो गया और यहाँ पर आप लोकेशन को ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद नीचे से स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ पर कोई भी ऑप्शन नहीं आता है। बाकी लेफ्ट से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर भी कोई ऑप्शन नहीं आता है और राइट से स्वाइप करेंगे तो आप मेन्यू में चले जाएंगे जहाँ पर आपको सभी ऐप्स मिल जाती है। उसके बाद डिस्प्ले पर टैप करके होल्ड करेंगे तो यहाँ से वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं और क्राउन को रोटेट करके भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं। बाकी क्राउन को प्रेस करेंगे तो भी आप मेन्यू में चले जाएंगे। उसके बाद क्राउन को प्रेस करके होल्ड करेंगे तो यहाँ से आप वॉल्यूम को कम और ज़्यादा कर सकते हैं और सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको सभी वॉल्यूम मिल जाती है। तो इसको यूज़ करना काफ़ी ईजी हो जाता है। बाकी नीचे वाले बटन को सिंगल प्रेस करेंगे तो डिस्प्ले ऑफ हो जाएगी और दो बार प्रेस करेंगे तो टास्क मैनेजर ओपन हो जाता है, जहाँ से आप रिसेंट ऐप को यूज़ कर सकते हैं और डिलीट कर सकते हैं। तो इस तरह का यूआई दिया गया है इसमें। अब लास्ट में आते हैं Android वॉच के सबसे कंट्रोवर्शियल पार्ट पे, जो कि है बैटरी बैकअप। और इसके बारे में लोग ज़्यादा बात नहीं करते हैं, बट करना चाहिए बिकॉज किसी भी Android वॉच में आपको उतना अच्छा बैटरी बैकअप नहीं मिलता है। और Fireboltt ने क्लेम किया था कि इसमें 36 आवर्स, उसके बाद 24 आवर्स, 16 आवर्स और 8 आवर्स का बैटरी बैकअप मिलने वाला है अलग-अलग सिनेरियो पे। लेकिन मैंने इसको यूज़ किया है और इसका बैटरी बैकअप ठीक ठाक है, बहुत अच्छा नहीं है बिकॉज मैंने इसको ऑन किया और वाईफाई से कनेक्ट किया और वॉच को बस रख दिया, कुछ भी यूज़ नहीं किया।
तो इसमें सिक्सटीन आवर्स का बैटरी बैकअप मिला मुझे। बाकी मैंने इसमें सिम डाला और फिर नेट को ऑन कर दिया और फिर यूज़ किया तो यहाँ पर बस आठ घंटे का ही बैटरी बैकअप मिला मुझे। बाकी इसका फॉर्म फैक्टर भी काफ़ी छोटा है और इसमें एट हंड्रेड एम एच की बैटरी दी गई है। तो बैटरी बैकअप यहाँ पर आपको ठीक ठाक मिलता है और आपको दिन में दो बार चार्ज करना पड़ सकता है। बाकी चार्जिंग की बात करें तो इसको चार्ज होने में दो से ढाई घंटे लगते हैं। तो अब आते हैं वर्डिक्ट पे कि क्या इस वॉच को लेना चाहिए या नहीं। और इसका प्राइस है जस्ट फाइव ट्रिपल नाइन, जो कि बहुत ही कॉम्पिटेटिव प्राइस है। और जब ये लॉन्च होने वाली थी तो मुझे लगा था कि ये आठ से नौ हज़ार में लॉन्च होगी, बट Fireboltt ने प्राइस काफ़ी अच्छा रखा है और इस प्राइस में बहुत ही ज़बरदस्त वॉच है। बिकॉज़ अभी तक इंडिया में एक भी Android watch नहीं है जिसमें आपको एक साल की वारंटी मिले। तो इसमें आपको पूरे एक साल की वारंटी मिलने वाली है और Fireboltt की तरफ से तो भाई छः हज़ार में काफ़ी बढ़िया वॉच है और आप लोग ले सकते हैं। बाकी जिन भाइयों को Android watch लेनी है तो इसके अलावा कोई भी ऑप्शन नहीं है मार्केट में। तो अगर आप लोगों को लेना है तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर ले सकते हैं। बाकी कमी की बात करें तो अगर इसमें कैमरा होता तो भाई मज़ा आ जाती। हालांकि Fireboltt की बहुत सारी Android watch आने वाली है तो शायद से उसमें कैमरा भी देखने को मिले। उसके बाद दूसरी कमी है इसका बैटरी बैकअप। बाकी ओवरऑल प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी बढ़िया वॉच है और आप लोग ले सकते हैं। तो मुझे तो काफ़ी पसंद आई वॉच और आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके बता सकते हैं। तो अब बात करते हैं गिव अवे की कि किस तरह से आप लोग इसको फ्री ऑफ कॉस्ट पा सकते हैं। तो आप लोगों को चार चीज़ें करनी है। सबसे पहले जाना है, वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है और एक प्यारी सी कमेंट करनी है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है और वहाँ पर मेरे INSTAGRAM का लिंक मिलेगा आप लोगों को, तो जाना है और मुझे फॉलो करना है INSTAGRAM पे, बिकॉज इसका रिजल्ट मैं INSTAGRAM पर लाइव आकर निकालूंगा। तो चार चीज़ें आप लोगों को करनी है, मुझे फॉलो करना है INSTAGRAM पे, उसके बाद वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और एक कमेंट करनी है। और इसके बाद आप लोग एलिजिबल हो जाएंगे गिव अवे में। बाकी जैसे ही इस वीडियो पे थाउजेंड लाइक्स पूरे हो जाते हैं मैं रिजल्ट अनाउंस कर दूंगा, तो जल्दी से जाइए और पार्टिसिपेट कर लीजिए। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अपना ख्याल रखें, बाय।